तो और आप देख रहे हैं गीनल पेरड़ाइस आज मैं दिखाऊंगा और पर्पोस इन पिके और इस जो मिक्सर होगा ना यही आप बाजर से बहुत प्राइस देखे आप खरिदता है और इसमें आपको जो नासरीया ओ कहा देता है इसमें बहुत सारा प्रोटीन है वीटामी तो यह हो मीक्स होता है जिसको आप द्वि enchante के लिए चोनिक जो आप घर में तेयर करसकता है तो इसके लिए आपको तो थोड़े बहुत जानकर यह आपको देंगे तो पहले मैं दिखाता हूँ मैं गर में एक एनप के कि लिए और यह जो आपर कोई पेली प्लैन में जो आप पहले भी देख चुका है तो और एक चीज में लिया हूँ वह है यह देखिए जो है चार्कोल डास्ट तो आप मैं आता हूँ यह जो मेटरियल मैं लिया हूँ घर में आप इसली आल पर्परस कॉंपोस्ट बनाने के लिए तो मैं जो अवराने कॉंपोस्स लिया हूँ इसमें एनपी के का जो एशय होता है ऑल लिया हूँ चार्कोल में पॉक्षका भास्ट वह बहुत ज्यादा रहता है तो इस पॉक्षक रहता है 21-20 परस्ट तो मैं आप परस बैलैंस एक ईनपी के भाटिललेजर औरगनिक मैं आपके लिए त इसमें बालता हूँ हुआ करना थे दिया हूँ और मैं क्या करूंगा इसमें जो है बोन मील में क्या होता है आपको 3.5% इसमें एंटोजन रहता है और फोस्परास रहता है 18% और पॉटसिया में इसमें नहीं रहता है तो मैं बैलन्स करने के लिए पहले मैं जो दे चुका हूँ जो है फर्मि कॉंपोस्ट उसमें जो पॉटस का जो लेबल है और ज्यादा है इसलिए मैं इसमें बॉन् पाइसब्स में क्ल Ó band में चाल हैं मैं तो मैं रहे हैं करूंगा इसमें मास्टर के का रच मğक Kr erklären की में पकेट थे शुक्तु hatır यूजी क्वेर यूजा माने कि पलिकध्त का यूजिए शुक्त्मा कॉफ्बग फारी टीच का भीव तो पाल जू écritलर तो मैं इसमें नाटोजेन का भाग के लिए मैं इसमें मास्टार केक एड़ करता हूँ तो है मास्टार केक जो एड़ करूँगा तो यह भी कि वान केजी का है इसको मैं एट करता हूँ इसमें तो इसको मैं हाप 500 ग्राम एट करूँगा तो मैं इसमें 500 ग्राम इसको एट के दिया हूँ इसमें कोई इसमें केमिकल फैटिलाजर एट नहीं कर रहा हूँ तो इसके बाद मैं एट करूँगा जो है नीम केक कर जो पाउडर है वाइट करूँगा वो इसमें तो 2510 इसका रेशियो होता है लेकिन इसमें कैल्सियम का भी पाट बहुत ज्यादा रहता है और बोन मिल में भी कैसी यह आपको मेंगेसियम है उसका पाट भी बहुत ज़्यादा रहता है 10.5 रहता है तो मैं एट करता हूँ इसमें नीम के पाउडर को मैं एट करूँगा 300 ग्रम क्योंकि इसमें जो नेटेजन है उसका पाट ज्यादा रहता है तूँटी है इसके लिए यह कम मैं एट किया तो मैं add किया हूँ क्या जो एक balance जो organic phytalizer NPK के लिए जो हर कोई जो plant है उसमें मैं आप use कर सकते है तो मैं आपको ऊपर में एक list देता हूँ जिसमें आप देख सकते है इसमें कुन सा phytalizer में जो NPK का पाठ है और क्या है अब चाट देखे समझ जाएंगे तो टूटल जो पा हर्टी लजर के लिए ठीक होगा तो चलिए मैं इसके बाद जो एक करूंगा ओ है जो चार्कुल का डास्ट जिसमें वाटर स्राइथ है 21 परसें तो चलिए इसको मैं add कर देता है यह मैं तो इसको आप अच्छे से मिक्स कर लिजिए तो एक क्या होगा एक मिक्स ऑल पर्परस हर्टी लजर जो इन पिके जो और गनिक नपिके है और तैयार हो गया इससे आपका जो प्लैंट है इसको हम ही पहुचाएंगे नहीं और ग्रो भी आच्छे होगे क्योंकि जो जब को इसमें जरकार होगा प्लैंट में वह इसमें पाई जाएगा तो एक अच्छे से आप बाई कर लेंगे बाहर से कोई भी नाशरी से आप बोन मिल जो भी है और लेक आयके एक मिक्सर आप तैयार कर सकता है क्योंकि आप बाजर में एही मिक्सर आपको बूद ज्यादा जम्मे आप प्लैंट में मिलता है और इसमें आप तैयार करने से क्या होगा आप बूद लोब प्राइस में ही आपके पास एक अच्छा हटनेजार होगा जो और परफस आपको काम के लिए इसकर सकते हैं कोई भी जरूरत हो तो आप यह 10 देक और 15 देके बात-बात आप प्लैन में एक मुठी लेके आप इसकर सकते हैं आपके पॉट के साइज के मापिक आपको यूज करना होगा वह भी मैं एक वीडियो में आपको दिखा हुन दूंगा क्योंकि मेरा एक दोस्त है जो उसको कहा है कि कुण सा प्लैन में क्यों फटी लाजर यूज करना होता है इसके लिए एक में वीडियो त्यार करूंगा उसमें मैं कहें दूंगा आपको फाटी लाजर कितने देना है उसको आप दस देन के लिए एक डैक में रख देना है क्योंकि यह जो आपको नीम केक और यह जो मस्टर है तो आप आपको ज़ाज ज़्यादा होता है इसके अब डायरेक्ट आप इसको यूज कर देंगे तो आपको प्रैक को हमीं पहुष्छ सकते हैं इसके लिए आप इसको दस दिन तक पैकेट में रखे फिर आप इसको यूज कर एपढ़ने को तो बहुत अच्छा फल देंगे केमिकल पाइजर भी एट कर देता है एकिन मैं इसमें च önकाइजर अरुइंगे तो आपको स från में दिंगत के आपको नहीं प्लान को घ। यह लिए अदनी आपको काऊओं।कि तो तो आप देख रहे थे Green and Paradise मैं बहुत इसली और बहुत शॉट वीडियो में आपको कही दिया हूँ तो आप इसको इसकरें और मेरा जो तो आज के लिए फ्रेंड इतना ही आप देख रहे थे Green and Paradise और मेरे जो चैनल है बहुत सारा सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए औ तो मुझको भी अच्छे लेगा तो आज के लिए फिर टाटा बाई बाई